यह एक पारदर्शी 9 बाय 9 इंच का Geoboard है, जिसमें पेग्स एक दूसरे से समान दूरी पर हैं। अब आइए इन रबर बैंड की मदद से अंग्रेजी वर्णमाला बनाना शुरू करें। उदाहरण के लिए डी ओ जी डॉग। ये एक ऐसा बोर्ड है जो ओपन और क्लोज्ड, रेगुलर और इरेगुलर फिगर्स के बीच आसान तरीके से अंतर समझाता है। अब एक Geoboard पर एक स्क्वायर और दूसरे पर एक रेक्टेंगल का आकार बनाएं। अब इसके पेरीमीटर का पता लगाते हैं। दो पेग्स के बीच की दूरी को एक यूनिट मान लीजिए। इस स्क्वायर का पेरीमीटर है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और इसी प्रकार रेक्टेंगल का पेरीमीटर भी सोलह है। यहाँ से हम ये समझा सकते हैं कि किस प्रकार एक स्क्वायर का पेरीमीटर एक साइड की चार गुना होता है और रेक्टेंगल का पेरीमीटर लेंथ प्लस ब्रेथ का दो गुना होता है। हम देख सकते हैं कि दोनों आकृतियों का पेरीमीटर बराबर है, लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि एरिया भी बराबर होगा? उसके लिए आइए इन छोटे दिए गए स्क्वायर्स को गिनें। इस स्क्वायर में हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह छोटे स्क्वायर्स हैं, इसलिए इसका एरिया सोलह स्क्वायर यूनिट्स है, जो कि साइड इंटू साइड यानी फोर टाइम्स फोर सोलह है। और इस रेक्टेंगल में हमारे पास पंद्रह छोटे स्क्वायर्स हैं, इसलिए इसका एरिया पंद्रह है, जो कि लेंथ इंटू ब्रेथ यानी तीन गुना पाँच पंद्रह है। अब इसी प्रकार हम ट्रायंगल का भी एरिया निकाल सकते हैं। उसके लिए मान लीजिए कि अगर एक छोटा स्क्वायर आधे से कम है तो ज़ीरो है, आधा आधा है और आधे से अधिक एक के बराबर है।